क्या हाल चाल है भाई मेंबर्स? तो चलिए फटाफट हम इस वीक के stocks को भी डिस्कस कर लेते हैं जो कि हमको आगे आने वाले फिफ्थ ऑफ फेब से लेके नाइन्थ ऑफ फेब में ट्रेडेबल लग सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ अपना जो फॉर्मूला है वॉल्यूम प्लस ब्रेकआउट। उसी बेस पे कुछ नए स्टॉक मैंने पिछले इस हफ्ते के जो स्टॉक थे वो भी उम्मीद है आपको काफ़ी अच्छे लगे होंगे। यूएफओ था उसमें एंड, uh, टर्मट भी शायद मैंने आपको दिया था, देन प्रिसीजन वायर, सबने तीन तीन चार चार पाँच पाँच परसेंट का रिटर्न दिया। अब दो तीन लोगों ने पॉइंट किया कि गैप अप खुल जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों जो जिस सीएमपी में आपके साथ में डिस्कस कर रहा हूँ, है ना, इस सीएमपी में गैप अप खुल के इसके एक दो परसेंट में अगर आपको ये, जैसे मान लीजिए ये 1873 है, अब ये गैप अप खुल जाता है, कभी 1890 खुल जाता है या 1900 के आसपास भी खुल जाता है, तो 18 से तो ये आपको ये एक परसेंट के नीचे की तरफ डिप मिले, आसपास मिले, तो आपने उसको अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लेना है, ठीक है, छोड़ना नहीं है, क्योंकि वो ऊपर उछला इसलिए है क्योंकि भाई उसके अंदर गैप अप हुआ है तो इसका मतलब बाइंग है। गैप अप होके वो रेड कैंडल बना के आपका एसएल खाने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि स्टॉक ही वो निकाला है हमने जिसमें वॉल्यूम प्लस ब्रेकआउट है। तो अगर गैप अप का भी आपको सीन सिनेरियो मिल रहा है तो जैसे ही नीचे की तरफ आता है आप उसको बाय करिए, ठीक है। चलिए, और ये वीडियो मैं पब्लिक करूंगा, बना रहा हूं आज, आज तारीख है आपकी आ, क्या कहते हैं थर्ड ऑफ फेब, और नेक्स्ट वीकेंड के एंड में इसको मैं पब्लिक भी कर दूंगा ताकि लोगों को पता लगे कि हमारी स्टडी कैसी चल रही है और हम किस प्रकार से मार्केट को, मार्केट में stocks निकालते हैं। चलिए आज का पहला stocks, उससे पहले एक बार को Disclaimer है ना, ये देख लीजिए, पढ़ लीजिए, है ना, ये पढ़ना मैंडेटरी है और इसके बाद ही आगे हम पढ़ेंगे। सबसे पहला स्टॉक है दोस्तों सीडीएसएल, सबको पता है इसके बारे में। सीडीएसएल ये बढ़िया एक रैली करके आया, उसके बाद एक फ्लैग पैटर्न में जा रहा है और जनरली ये इस पैटर्न को कहते हैं कि ये अच्छी खासी रैली और ये अच्छा खासा कंसोलिडेशन, बढ़िया कंसोलिडेशन। अब इस कंसोलिडेशन में हुआ क्या है, पिछले तीन दिन में इसने लोअर बैंड से लेके अपर बैंड को छू दिया और यहाँ पे वॉल्यूम भी जनरेट हो रही है थोड़ी सी, दिख रहा आपको, ठीक है। तो ये जो वॉल्यूम जनरेट हो रही है इतनी कोई बड़ी तो नहीं है जैसे ये थी, ये थी, बट आपने लेवल मार्क करके रख लेना है, ठीक है। Now what is the level, अब इस ये अगर आपको एटीन एट जीरो, अट्ठारह सौ अस्सी के ऊपर निकलता हुआ मिले तो इसमें आपको ठीक है, 1860 के आसपास का एक परसेंट के नीचे का एसएल लगा के बाई कर लेना है। एक पर, एक परसेंट के नीचे का एसएल लगा के बाई कर लेना है। ब्रेकआउट आएगा, एल्गोस कटेंगे और ये ऊपर की तरफ आपको दिखेगा 1840, 1860, 1880, इस प्रकार से 4-5% का आपको रिटर्न जो है इसमें मिल सकता है नेक्स्ट वीक में। तो अबव 1880 CDSL में आपको जो है ध्यान रखना है, ठीक है। अगला स्टॉक जिसमें हम लेके आते हैं वो है दोस्तों वेरॉक इंजीनियरिंग। यहाँ पे स्क्रिप्ट का नाम है V A R R O C, Varroc engineering. Volume आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ज़बरदस्त वॉल्यूम है, बहुत बढ़िया वॉल्यूम है और इसी वॉल्यूम के मद्देनज़र रखते इसने दे दिया है ब्रेकआउट। करंटली अब मैं थोड़ा जूम करता हूँ तो आपकी आपको लेवल्स भी अच्छे से दिखें, ठीक है। ये आ गया। अब इसका जो सपोर्ट निकल के आता है वो निकल के आता है 570 से लेके 580 एंड फिलहाल ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है 600 पे और मुझे ऐसा लगता है कि नेक्स्ट वीक में आपको 620 और 632, 640 के ऊपर ये स्तर जो है, ये लेवल जो है दिखा सकता है वेरोक इंजीनियरिंग, ठीक है। इसने बढ़िया ब्रेकआउट दिया और बहुत अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ दिया है एंड जो जिस लेवल का इसने ब्रेकआउट दिया है वहाँ पे 5 से 6 बार ये अटेम्प्ट कर चुका है, 1 2 3, ठीक है, देन 4 5 6, काफ़ी बार अटेम्प्ट किया है। दिस टाइम इसने इसको जो है काट दिया है। तो जब इसको काट दिया है ये लेवल आपके वैसे तो 575 से 580 का इसका जो सपोर्ट निकल के आ रहा है और ऊपर की तरफ छः सौ, छः सौ बीस, छः सौ बत्तीस, छः सौ चालीस ये आपको जो है, अ, इमीडिएट बेसिस पे दिखा सकता है, ठीक है। इतनी तेजी ये इमीडिएट बेसिस पे इसको निकालनी चाहिए, ये जो बनती है। नाउ व्हाट इज़ दिस, कितना है ये लेवल नीचे की तरफ 520, 60, 60 पॉइंट की तेजी इसको 580, हाँ देखिए 640 के लगभग इसका ब्रेकआउट का ही टारगेट आ रहा है। उसके बाद जो है आप ट्रेल करते जाइए, स्विंग में जितना आप पकड़ सकते हैं उतना पकड़ सकते हैं। बढ़िया स्टॉक है और इसको आप इन्वेस्टमेंट पर्पज से भी ले सकते हैं। आगा अगला आता है दोस्तों एक स्टॉक है स्किपर लिमिटेड। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा स्किपर, ठीक है, स्किपर लिमिटेड, इसमें भी नीचे वॉल्यूम है, ठीक है, और इसने भी आप देख सकते हैं मल्टीपल अपना उसको ब्रेकआउट दिया। फिलहाल it is trading near 284, तो 275 का आपका इसका सपोर्ट लेके आप इसमें 300 प्लस के टारगेट के लिए इसको बाय कर सकते हैं। स्विंग ट्रेड इसमें 5-6 दिन के लिए आप इसमें बना सकते हैं, पोजिशनल, ठीक है। स्विंग ट्रेड तो खैर 1-2 महीने से कम के नहीं होते, पोजिशनल बेसिस आप इसको पकड़ सकते हैं स्कीपर लिमिटेड को, ठीक है। अच्छी खासी वॉल्यूम है, आपको दिख रही होगी यहाँ पे एंड, uh, मुझे ऐसा लगता है कि ये 300 तो काटेगा नेक्स्ट वीक में, 300, ठीक है, बढ़िया। जो इसने फ्राइडे का हाई लगाया वो उसको काटना चाहिए नेक्स्ट वीक। लास्ट स्टॉक और mission2030 के मेंबर्स का भी स्टॉक है ये, दिस स्टॉक इज रेडिंगटन, ठीक है, रेडिंगटन।
बहुत बढ़िया। इसमें हमारी इन्वेस्ट इस स्टॉक में 130 से 150 के बीच में है। और जब जब ये इस लेवल के आसपास आता है तो मेरी रिकमेंडेशन यही रहती है, डोंट मिस बाय इट. ठीक है, फ्यूचर में ये स्टॉक आपको 500 प्लस का भाव दिखाएगा, रेडिंगटन इंडिया। तो इसने भी ब्रेकआउट दिया है एंड विद वॉल्यूम दिया है। मैं चार्ट को जूम करता हूँ, ये दिख रहा होगा आपको यहाँ पे वॉल्यूम किस हिसाब से जनरेटेड है एंड और ये मल्टीपल रेजिस्टेंस उसका ब्रेकआउट। तो इतना टारगेट इसका ऊपर का बनता है 170 और ब्रेकआउट का लेवल है इसका 182। तो यहाँ से 12 पॉइंट ऊपर की तरफ जाएगा तो 194, 195, 200 के इसके टारगेट निकल के आते हैं। फिलहाल चल रहा है ये 188.5 के आसपास। तो ये फोर stocks हैं दोस्तों नेक्स्ट वीक के लिए जिन पर आपको नज़र रखनी है। सबके अंदर ऑपरेटर की, बड़े प्लेयर्स की बाइंग है, वॉल्यूम सर्ज वो दिखा रहा है, तभी इन्होंने अपने पिछले कितने दिनों के रेजिस्टेंस को सारे स्टॉक ने ब्रेकआउट में निकाला है। ठीक है, तो नौ फरवरी सॉरी फिफ्थ ऑफ फेब से स्टार्ट होगा ये। कुछ स्टॉक हो सकता है ऐसे साइडवेज हो जाए, साइडवेज हो जाए, तो कीप पेशेंट, अपना पेशेंस बना के रखिए, सपोर्ट को जो है मार्क करके रखिए। वो हो सकता है नेक्स्ट टू नेक्स्ट वीक चल जाए। जैसे टर्मट लिमिटेड का स्टॉक था, ठीक है, उसने ब्रेकआउट दिया, वो दो वीक तक ऐसे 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 करके करता रहा, ठीक है, फिर अचानक से अब वो 106 पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है, और ये 105 पे था जब मैंने उसको डिस्कस किया था। तो हो सकता है आपका पेशेंस लेवल ये टेस्ट करेंगे, क्योंकि ये कैश के स्टॉक होते हैं जनरली, बट इनमें अगर ऑपरेटर ने माल उठाया है तो ये भागते हैं। ऐसे बी टी एम एल ने किया था, एक स्टॉक ऐसा था, वो भी भागा बाद में। तो जब तक ये सपोर्ट लेवल मेंटेन है, आ, बहुत चांसेस है कि नेक्स्ट बाइंग आके ऊपर आपको दिखेगा ही दिखेगा। ठीक है, चलिए, थैंक यू वेरी मच.